मैं आपको बताता हूँ जब आप इस पे क्लिक करोगे तो इस पे दो पॉइंट्स लिखे हुए देखे बी ओरिजिनल और इस्टिक टू रिजिस्टर्ट केटेगरी मैंने इन दोनों पॉइंट्स को फॉलो किया है कंटेंट तो अपना सबका ओरिजिनली रहता है तब ही पब्लिश होता है उसके बाद इस्टिक टू रिजिस्टर्ट केटेगरी आपको अपनी जो केटेगरी है रिजिस्टर्ट केटेगरी यहां से आप चेक कर सकते हो आपको अपनी रिजिस्टर्ट केटेगरी पे at least one पोस्ट daily लिखना पड़ेगा आप दूसरी केटेगरी पर भी लिख सकते हो पर इस केटेगरी पे आपको at least one पोस्ट लिखना है तो उसके बाद आपकी जो प्रोफेशनलिजम हे वह automatically increase हो जाएगा मैं भी इसे करता हूँ उसके बाद next देखते है quality guys quality आपके title और जो cover image रहती है उस पर depend करता है तो आप जो cover image यूज करें या फिर जो भी photos यूज करें अपने content में तो फोटो की इस बात का धियान रखें कि जो photo है उसकी quality बढ़िया है मतलब उसका जो resolution है वो ठीक रहे मतलब आप HD quality के अगर images यूज करते हैं तो better रहेगा तो इसके अंदर इतना ही है बाकी title, title simple होना चीए आपका ज़्यादा घुमा फिरा के नहीं होना चीए तो quality increase हो जाएगी उसके बाद influence influence directly आपके views पर depend करता है तो अगर आपका content अच्छा है comments आ रहे हैं likes आ रहे हैं और followers भी बढ़ रहे हैं तो influence automatically increase हो जाएगा तो hot topic पर लिखे मतलब जो trending topic है उस पर लिखोगे तो views आएगे मतलब जिसके बारे में लोग पढ़ना चाहते अगर आप उसी topic को लिखेंगे तो आपके views भी बढ़ेंगे influence भी बढ़ेंगा likes भी बढ़ेंगे comments भी बढ़ेंगे तो अगर जिसे आपके post पर comment आता है और 10-1 में से आप मतलब जिसे आपके post पर comment आए तो सबको like कर दीजे like करने के बाद 10-1 में से किसी को reply कर दीजे मतलब इसे 10 लोगों ने comment कर आ है तो उसमें से 1-2 को reply कर दीजे thank you ये वो तो उसके बाद जो आपके interactive ने से वो automatically increase हो जाएगा और ये जो active ने से इसकी तो बात मतलब ये सभी का increase रहता है ये depend करता है आप daily चेक कर रहें आपने views को और अगर जिसे आपके post जिस दिन suspend हुई या अगर आप उसी दिन उसको repost कर देते हैं तो आपका जो active ने से वो automatically increase हो जाएगा और अगर ये सभी increase होता है तो automatically index point increase हो जाएगा तो अभी आप देख सकते हैं मेरा 86.3 है तो मुझे UC News की तरफ से 30% extra revenue भी मिलता है यहाँ पर benefits में जाकर आप check कर सकते हो 70s ओपर रहता है तो 20% extra मिलता है यह देखिए 130 revenue ओके so I hope you understood so अगर आपको UC News से related कोई भी problem हो तो आप comment में बता सकते हैं next videos topic पर रहेगी so thanks for watching please like and subscribe my channel